Good morning, myself HIMANSHUSHARMA स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। todays day की आज की वीडियो में है परशुराम जयंती। परशुराम जयंती जैसा कि कैलेंडर के हिसाब से और हिंदू कैलेंडर के अनुसार आज दोपहर एक बजे से, मतलब 25 अप्रैल से कल 26 अप्रैल तक दोपहर एक बजे तक है। तो बात कर लेते हैं परशु। परशुराम का जो फुल फॉर्म है या उसका जो वर्ड का मीनिंग क्या है। परशु प्रतीत है पराक्रम का, राम पर्याय है सत्य सनातन का। इस प्रकार परशुराम का अर्थ हुआ पराक्रम के कारण और सत्य के धारक। श्रोतास्त मान्यता तो यह है कि परशुराम भगवान विष्णु के छठे अवतार हैं, अतः उनमें आपादमस्तक विष्णु की प्रतिबिंबित होते हैं। परंतु मेरी मौलिक और विनम्र व्याख्या यह है कि परशु में भगवान शिव समाहित है और राम में भगवान विष्णु। इसलिए परशुराम अवतार भले ही विष्णु के हों, किंतु व्यवहार में संबंधित स्वरूप शिव और विष्णु का है। इसलिए मेरे मत में परशुराम दरअसल शिवहरि हैं। पिता जमदग्नि और माता रेणुका ने तो अपने पांचवें पुत्र का नाम राम ही रखा था, लेकिन तपस्या के बल पर भगवान शिव को प्रसन्न करके उनके दिव्य अस्त्र परशु मतलब फरसा का कुटहार प्राप्त करने के कारण वे राम से परशुराम हो गए। परशु प्राप्त किया गया शिव से शिव संहार के देवता हैं। परशु संहारक है क्योंकि परशु शस्त्र है राम प्रतीत के विष्णु के। विष्णु पोषण के देवता हैं, अर्थात राम यानी पोषण रक्षक का शस्त्र है। शस्त्र से ध्वनि होती है शक्ति, शास्त्र से प्रतिबंधित होती है शांति। शास्त्र की शांति यानी संहार, शास्त्र की शांति अर्थात संस्कार। मेरे मत में परशुराम दरअसल परशु के रूप में शस्त्र और राम के रूप में शास्त्र का प्रतीक हैं। यह वाक्य मैं कहूँ तो परशुराम शास्त्र और शस्त्र के संबंध का नाम है, या कह सकते हैं समन्वय का नाम है, संतुलन जिसका पैगाम है। अक्षय तृतीया को जन्मे हैं, इसलिए परशुराम की शक-, शक्ति भी अक्षय है और शास्त्र संपदा भी अनंत है। विष्णु कर्मा के अभिमंत्री दो दिव्य धनुषों की प्रत्यंगिचा पर केवल परशुराम की वाण चढ़ा सकते थे।
यह उनकी अक्षय शक्ति का प्रतीक था, यानी शास्त्र शक्ति का पिता जगदिन जमदग्नि की आज्ञा से अपनी माता रेणुका का उन्होंने वध किया। यह पढ़कर सुनकर हम आश्चर्यचकित हो जाते हैं, अनमने हो जाते हैं, लेकिन इसे मूल में छपे रहस्य को, सत्य को जानने की कोशिश नहीं करते। यह तो स्वाभाविक बात है कि कोई भी पुत्र अपने पिता के आदेश पर अपनी माता का वध नहीं करेगा। फिर परशुराम ने ऐसा क्यों किया? इस प्रश्न का उत्तर हमें परशुराम के परशु ने नहीं, परशुराम के राम में मिलता है। आलेख के आरंभ में ही राम की व्याख्या करते हुए कहा जा चुका है कि राम पर्याय है सत्य सनातन का। सत्य का अर्थ है सदा नैतिक। सत्य का अभिप्राय है दिव्यता। सत्य का आशय है सनातन संबंधित सत्ता। परशुराम दरअसल राम के रूप में सत्य के संस्करण हैं, इसलिए नैतिक युक्ति का अवतरण है। यह परशुराम का तेज जो ओज और शौर्य ही था कि कीर्ति व शागुन्य का वध करके उन्होंने अराजकता समाप्त की तथा नैतिकता और न्याय का ध्वजारोहण किया। परशुराम का क्रोध मेरे मत में रचनात्मक क्रोध है। जैसे माता अपने शिशु को क्रोध में थप्पड़ लगाती है, लेकिन रोता हुआ शिशु उसकी माँ के, उसी माँ के कंधे पर आराम से सो जाता है, क्योंकि वह जानता है कि उसकी माँ का क्रोध रचनात्मक है। मेरा यह भी मत है कि परशुराम ने अन्याय का संहार और न्याय का सृजन किया। आप सभी ने परशुराम की एक छवि आपने अभी जो लेटेस्ट रामायण जो चल रही है दूरदर्शन पे, उसमें आपने देखी ली होगी जब राम भगवान ने जो है धनुष तोड़ा था। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। आप सभी को परशुराम जयंती की बहुत बहुत और हार्दिक शुभकामनाएं। So thank you for watching. Please like, share and subscribe to our channel.